अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो जैसे कि मैंने आपसे पूछा है कि मुझे जैसे ट्यूशन वगैरह खोलना है तो मैं वो अलग से उसका प्रिपरेशन कर रही हूँ, लेकिन आपको क्या लगता है कि अभी ये लॉकडाउन के ड्यूरेशन में और जो भी सिचुएशन चालू है तो उस हिसाब से मुझे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, जैसे चल रहा है सेहत के लिए, जो कि सुबह सुबह आयशा स्कूल निकल गई और उमर के जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन हो रहे हैं तो अभी उसी की प्रिपरेशन हो रही है। और एक चीज़ मुझे ये कि हमने पूरा पे नहीं किया ना तो ऑनलाइन एग्ज़ाम लेने दिया नहीं है। और जब भी आ, लेकिन ऐसे बहुत सारे इश्यूज़ हैं जो ऑनलाइन एग्ज़ाम्स के इन बिटवीन हुए हैं और अभी भी हो रहे हैं क्रिएट, जो कि ऐसा नहीं है कि फाइनेंशियल इश्यूज़ सभी को है, इस ड्यूरेशन में सभी को फाइनेंशियल इश्यूज़ है। तो जो कि स्कूल वालों को और जो एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशंस वगैरह है उन लोगों को थोड़ा सा लाइक ये क्रूशल जो प्रॉब्लम है उस क्रूशल प्रॉब्लम में, क्रिटिकल प्रॉब्लम में सबको समझ कर लेना चाहिए। जहाँ तक मुझे लगता है बहुत सारे बच्चों का जो कि फ्यूचर है वो ख़राब हो रहा है कहीं ना कहीं, और बहुत सारे बच्चे जो है पढ़ाई के लिए आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, या तो इन बिटवीन जो उनकी प्राइमरी सेक्शन की इवन जो एजुकेशन है वो ठीक से नहीं हो पा रही है, इंग्लिश मीडियम वालों की मैं बात कर रही हूँ। और माशाल्लाह उर्दू मीडियम का तो टेंशन नहीं है ऐसे, जहाँ पर जो गवर्नमेंट स्कूल है वहाँ ज़रा भी टेंशन नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं उन लोगों की बोल रही हूँ जहाँ बहुत ज़्यादा ज़्यादा फ़ीस पे करना हो रहा है, तो इतना फाइनेंशियल इशू है पब्लिक को जो नाउ डेज़, तो उस वजह से हर मतलब जो पेरेंट्स है वो परेशान है। फिर भी उनको इतना मतलब हेडेक दिया जाता है स्कूल से कि भाई तुम फ़ीस पे करो तब जाके तुम्हारी लाइक ऑनलाइन क्लास वगैरह चालू होगी। और फिर बाद में दो बात की जाती है, एक बात ये बोली जाती है कि हम लोग सब समझ के ले रहे हैं ना, लेकिन बार बार उसके लिए रिमाइंडर किया जाता है, वो लाइक उनके आंसर शीट नहीं दिए जाते। बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जो कि हमने भी उसको फेस किया है कहीं ना कहीं, जब हमने फ़ीस पे की तब जाके। और ये कहा जाता है कि हम लोगों ने आपको छूट दी है, तो क्या चीज़ की छूट दी है? फ़ीस तो माफ़ नहीं किए हैं आप लोगों ने, सिर्फ छूट दी है ना कि आप फ़ीस बाद में पे करो, पे करो लेकिन बाद में पे करो। इतना फाइनेंशियल इशू, इतना लॉकडाउन, इतना कोरोना वायरस के इन बिटवीन फ़ीस नहीं माफ़ की गई, तो और क्या बोला जा सकता है? गवर्नमेंट तो बहुत अच्छे से बोल देती है कि फ़ीस माफ़ कर दो स्कूल वालों को, और लेकिन और बहुत सारी चीज़ें, भाड़ा माफ़ कर दो, ये फ्री हो जाए, वो फ्री हो जाए, लेकिन कोई ऐसे करता नहीं क्योंकि उनको गवर्नमेंट की तरफ से कुछ नहीं मिलता है, इसीलिए ऐसा नहीं होता है। सो, दोनों तरफ से देखा जाए तो सही है, पेरेंट्स की तरफ से भी फाइनेंशियल इशू है, हर एक पेरेंट्स को फाइनेंशियल इशू हुआ है जो एकदम इजी वे से जैसे फ़ीस वगैरह पे करते थे उनको तक फाइनेंशियल इशू हुआ है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट को एक रूल बना देना चाहिए था कि जो लॉकडाउन का ड्यूरेशन एकदम जो गया है, जो खाने को लोगों को प्रॉब्लम था तो उस ड्यूरेशन में गवर्नमेंट को रूल बनाना चाहिए था, एक एक्ट बनाना चाहिए था कि फ़ीस पूरी तरह माफ़ किए जाए, वो वाला एक साल जो बच्चों को एकदम से बहुत प्रॉब्लम हुआ है पेरेंट्स को। तो आपको क्या लगता है, अगर ये वीडियो पेरेंट्स तक पहुंच रही है तो आपको क्या लगता है ये बात सही है, होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था? क्योंकि एक के बोलने से कुछ नहीं होगा, जब तक कि सारे पेरेंट्स एक साथ नहीं बोलेंगे ना तब तक कि कुछ नहीं होगा। मैं as a in between lockdown के मुझे लगता है सबसे ज़्यादा नुकसान जो हुआ है ना, तो वो सबसे ज़्यादा नुकसान एजुकेशन फील्ड में हुआ है। बच्चों को सही से पढ़ना नहीं आ रहा है, बच्चों का बेसिक बहुत वीक है। अब अगर बोला जाए स्कूल में, अगर पेरेंट्स मतलब स्कूल में जब बच्चे जाते हैं तो फिर क्या बात आती है कि भाई बच्चों को पढ़ना सिखाओ, बच्चों को लिखना, तो ये टीचर का काम होता है। एज अ पेरेंट्स भी बोल रही हूँ, एज अ टीचर भी बोल रही हूँ कि ये पेरेंट्स का काम तो है एज वेल एज, लेकिन ये टीचर का भी काम है कि वो बच्चों को पढ़ाए। एज अ लॉकडाउन के इन बिटवीन जो प्रॉब्लम हुआ है, एजुकेशन सेक्टर को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा है, एज वेल एज स्टूडेंट्स को भी बहुत नुकसान पहुंचा है। उनकी पढ़ाई बीच में बहुत लोगों की छूट गई बिकॉज़ ऑफ फ़ीस के, बिकॉज़ ऑफ बहुत सारी परेशानियों के। किसी को, लोगों को खाने खाने तक के पैसे नहीं थे तो वो फ़ीस कहाँ से पे करेगा, और अभी भी वही प्रॉब्लम्स है। तो जहाँ तक पेरेंट्स को लाइक आवाज़ उठानी है, आवाज़ उठानी विच इज़ मीन आप बात करो, आप डायरेक्टली एप्लीकेशन डालो, कुछ भी चीज़ बोलना है ना आप मुंह से मत बोलो, मुंह से बोल के कुछ नहीं होने वाला। एप्लीकेशन आप एक ज़ेरॉक्स, दो ज़ेरॉक्स बनाओ, एक अपने पास रखो और एक स्कूल में जमा करो। जो भी है ऐसे ही प्रॉब्लम सॉल्व होंगे, बोलने से और चार लोगों को खड़े रखने से कुछ नहीं होने वाला। साथ मेरी सुबह हो चुकी है, जो कि अभी मैं रेडी हो रही हूँ, थोड़ा बहुत मेरा काम है वो फिनिश करके अब मैं डायरेक्टली स्कूल के लिए निकल जाऊंगी। फिर इंशाल्लाह शाम में मिलते, फिर और भी बातें करती हूँ। बहुत सारी चीज़ें मुझे बोलनी रहती है जो कि मैं इन बिटवीन भूल जाती हूँ, फॉरगेट हो जाता है मुझसे। तो बहुत सारी चीज़ें मैं इंशाल्लाह शेयर करूँगी जो कि एज़ अ पेरेंट्स होना चाहिए। ये जो आ, काम की बातें हम लोग कभी करते नहीं हैं और कोई करता नहीं है। किसी को ऐसा लगता है कि हमारे ऊपर ब्लेम आ जाएगा, कोई क्या बोलेगा, कोई क्या बोलेगा, जो कि है पेरेंट्स को ये बातें ज़रूर किसी ना किसी के थ्रू से शेयर करना चाहिए। किसी कोई बोले तो अगर उनके सपोर्ट में रहना चाहिए, तो ये पेरेंट्स का ही काम होता है। तो पता है मेरी ट्यूशन वगैरह तो जो छूट गई है, ट्यूशन के बच्चे माशाल्लाह काफ़ी उनके अंदर इम्प्रूवमेंट आया है, बेसिक वगैरह उनका सही हुआ है। तो जैसे कि आपको पता है मेरे घर में पीसी है, तो जस्ट आपको पता होना चाहिए ये भी कि आ, मतलब जो पीसी है मेरे पास तो ज़्यादातर जो फॉर्म वगैरह होते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बिना बाहर जाए, वो मैं घर के अंदर ही फॉर्म फिलअप वगैरह सब हम मेरे पीसी से ही कर लेती हूँ। Because एक, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं मोबाइल से फिलअप नहीं होता है, ठीक है? कुछ चीज़ें होती है जो पीसी से फिलअप होता है, बहुत सारी चीज़ें पीसी से हम लोग करते हैं। तो जो कि हमारे काम आता है, एक तो हम डायरेक्टली यहाँ पर स्कैन करके जो पीसी को स्कैन कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप से। तो बहुत सारी चीज़ें हम लोग शॉर्टकट में पीसी का अगर पीसी है तो यूज़ कर सकते हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और माशाल्लाह से मेरे घर में जो बच्चे हैं ना, दोनों को भी माशाल्लाह पीसी का अच्छा यूज़ अच्छा मतलब समझ में आता है, अच्छी खासी चीज़ें। बेसिक जो चीज़ें हैं उसकी बहुत अच्छे से समझ में आती है। बहुत सारी जो ऐप्स वगैरह है और जो सॉफ्टवेयर वगैरह हम लोग खुद ही घर में कर लेते हैं, उसका सॉफ्टवेयर मार देते हैं, जो भी बहुत सारी चीज़ें विंडो वगैरह कर लेते हैं। तो आजकल वीडियो इतनी आती है कि हम लोग मतलब वो वीडियोज़ वगैरह देख देख के बहुत चीज़ें कर सकते हैं घर के अंदर ही। और जो कि कभी कभी होता है, मैंने अभी हाल ही में एक स्कॉलरशिप का फॉर्म भी फिलअप किया था तो बहुत अच्छा था और प्रॉफिटेबल था, बट वो किसी किसी स्कूल में लाइक एलिजिबल होता है, कहीं नहीं होता है। सो, अभी मैं ट्यूशन तो मेरी हो गई है फिनिश। क्या आपको पता है मेरे ट्यूशन के बच्चे जब चले गए हैं तो आ, मुझे बहुत सारा काम जो मेरा पेंडिंग है, जैसे कि अभी मैं जो जा रही हूँ तो सबसे पहले तो मैं चावल चुन रही हूँ, चावल साफ़ कर रही हूँ। ये देख सकते हो मेरे चावल की सफाई हो रही है। तो आजकल तो हम लोगों को बहुत सारे सफाई which is mean अब वहाँ उसके अंदर मतलब चावल है, तो एक लाइक जस्ट एक मेरे आ, मतलब माइंड में थॉट आ रहा है कि अभी ये जो चावल है तो चावल में क्या होता है, कीड़े भी होते हैं, है ना। और लाइक इसमें मैं जा रही हूँ चावल साफ़ करने के लिए, जो कि मेरे ट्यूशन के बच्चे चले गए हैं। तो अभी मुझे बहुत सारा काम बाकी है, तो अभी वो मैं काम करने जा रही हूँ। तो आपका I hope so आपका काम भी बराबर टाइम पर हो जाता होगा। तो मेरा भी दिख रहे हैं मेरे चावल यहाँ पर। तो चावल के ऊपर से मुझे एक बात याद आई, अभी हम लोग अगर हमको, ठीक है, जो नेगेटिविटी के ऊपर से मैं बोलना चाहूँगी, मतलब कि अभी ये चावल है तो चावल के अंदर मुझे क्या दिखाई देगा, थॉट के अगर आपको चावल दिए जाए, ठीक है, तो उसमें आप क्या करोगे। तो मैं मेरे हिसाब से मैं बता रही हूँ कि अगर मुझे चावल दिए जाए तो मैं क्या करूँगी, मैं इसको मतलब जो इंसान जैसा रहेगा वो वैसा सोचेगा, ठीक है। तो अभी चावल को मैं क्या करूँगी, मुझे क्या बनाना है, मुझे खीर बना सकती हूँ, वैसे तो मुझे बनाना है खीर, अभी मैं बिरयानी बना सकती हूँ, पुलाव बना सकती हूँ माशाल्लाह। जो मेरी क्रिएटिविटी है मैं उसका इस्तेमाल करके उसको चावल को यूज़ कर सकती हूँ, ठीक है। लेकिन जो लाइक अपने दिमाग को जो भी खिलाएगा, ठीक है, उस हिसाब से उसको वो चीज़ें नज़र आएगी। अब ज़रूरी नहीं है कि हमेशा जो चावल के अंदर है पत्थर और कीड़े ही हो, होता है ना ऐसा कि चावल के अंदर हमेशा ऐसा नहीं होता। आजकल तो हमको मार्केट से सारा रेडीमेड मिलता है, सारा साफ़ किया हुआ, उसमें आपको एक पत्थर एक कीड़ा नहीं दिखाई देगा। लेकिन फिर भी क्या करते हैं जो कुछ लोग क्या करते हैं, मैं बता रही कुछ लोगों का कि उसमें से कीड़े ढूंढेंगे, उसमें लाइक कंकड़ ढूंढेंगे, पत्थर ढूंढेंगे। तो वो, वो मतलब वो है ना एक कहावत, जिसकी जैसी सोच होगी ना वो चीज़ वो वैसे ही काम करेगा। हमारे दिमाग को हम जो खिलाएंगे तो हमारे दिमाग जो है वैसा काम करेगा, ठीक है। अगर हमारे दिमाग को हम जहर खिलाएंगे तो हमारा दिमाग हमेशा जहरीला बन के रहेगा, जहर उगलेगा, जहर सोचेगा। और अगर हम हमारे जो दिमाग को अच्छा खाना खिलाएंगे तो उसी हिसाब से हमारा दिमाग जो है काम करता है और हमारी जैसी सोच होती है ना हमको चीज़ें वैसी नज़र आती है। तो लाइक सेम अभी ये चावल है तो चावल के अंदर मैं लाइक कीड़े और पत्थर तो हमेशा नहीं तलाश करूँगी, because market से आजकल कैसी चीज़ें आती है, साफ़ शफाफ चीज़ें हमको मिलती है। लेकिन मैं इसके अंदर क्या करने की कोशिश करूँगी, वो चीज़ें तो एक है बेस्ट चीज़ें हैं। अगर आपको किसी को आदत होती है चलो सफाई करके यूज़ करो, सफाई तो हम करेंगे, लेकिन जो मेन इसका हमारा गोल है, हम क्या करेंगे कि हम चावल को क्रिएटिविटी, हमारा स्किल्स का यूज़ करेंगे, हम उसको अपडेट करेंगे, उसको क्रिएशन करेंगे, उसको क्रिएटिविटी यूज़ करके कुछ ना कुछ करने की कोशिश करेंगे। ये नहीं कि हमेशा चावल में से कीड़े और पत्थर निकाल के अलग करने की कोशिश करेंगे। तो हमेशा हमारे दिमाग को उसके लिए अलग-अलग तरीके के लिए तैयार रखें। हमेशा ये नहीं सोचें कि इसमें कीड़े और कंकर होंगे, हमको ये भी सोच के चलना चाहिए कि नहीं, उसके अंदर कुछ और भी चीज़ें हो सकती है, उस चावल से हम लोग कुछ और भी चीज़ें कर सकते हैं। क्या आपको पता है, मैं ऐसा नहीं सोचती हूँ कि मैं किसी को बुरा भला बोलूँ या किसी की डिसरिस्पेक्ट करूँ। मैं हर एक को सुनकर चलना चाहती हूँ और चलती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और क्योंकि ऐसा है ना कि मैंने भी उतने जो ईयर्स हैं मैंने अपने माशाल्लाह से अपने सास ससुरों के साथ निकाली हूँ मैंने, और जो मेरे माशाल्लाह नंदे हैं, मेरे जो देवर है, जेठ है, जेठानी है, सबके साथ हमने ज़िंदगी निकाले। तो हमने उसके अंदर एक ही पर्सन को नहीं देखा है, एक ही पर्सन से नहीं मतलब हमारा सामना आमना हुआ है। हमने ऐसे कितने टाइप के सौ टाइप के जो लोग हैं, मैं उन लोगों को देख चुकी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। उनका एक्सपीरियंस है, कौन कब क्या कर सकता है, कौन क्या नहीं कर सकता है, कौन कैसे कर सकता है, कौन कहाँ तक जा सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह इतना एक्सपीरियंस है। ये मत सोचिए कि मैं मेरी उम्र पे मत जाइए और ना ही मैं जो दिख रही हूँ उस पे मत जाइए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, सास ससुरों के साथ हमने ज़िंदगी गुजारे हैं।
अल्हम्दुलिल्लाह, और आज वो हमारी रिस्पेक्ट करते हैं। हमारी चीज़ एक छोटा सा जो मोबाइल है एज इवन मोबाइल क्या है? मोबाइल तो चलो वो तो मालूम ही हमको, लेकिन ऐप्स, एक जो मोबाइल के अंदर ऐप्स है वो तक के हमसे एक हफ़्ते में, दो हफ़्ते में, पंद्रह दिन में, बीस दिन में हमसे अपडेट माँगता है। तो सोचो हमको अपने आप को कितना अपडेट करना है, कितना अपग्रेड करना है, कितनी अपने अंदर स्किल्स को रोज़ डेवलप करना है। चलिए फिर मैं अपनी बात यहाँ पर ख़त्म करती हूँ। Thanks for watching. फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, क्योंकि मैं दो दिनों से व्लॉग नहीं बना रही थी बिकॉज़ थोड़ा ज़्यादा रेस्ट ले रही थी। तो अभी इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट नेक्स्ट व्लॉग मिलते हैं। अभी आप मेरी नेक्स्ट ड्राइंग वाली एक चैलेंज या तो फिर एक छोटी सी वीडियो ज़रूर देख कर जाइए, ठीक है? Thank you for watching, bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर फॉर ऑल।